Techy Pawan academy को Subscribe करने के लिए ये बटन दबाएं।
Welcome students, मेरे चैनल Techy Pawan Academy में फिर से स्वागत है आपका। आज का हमारा टॉपिक है बचत प्रवृत्ति क्या होती है। फिर हम इसमें देखने वाले हैं औसत बचत प्रवृत्ति क्या होती है और सीमांत बचत प्रवृत्ति क्या होती है, अर्थात APS और MPS क्या होता है। इसी प्रश्न में मैं आपको यह भी बताने वाला हूं कि APS और MPS के कौन-कौन से केसेस में क्या-क्या मान होते हैं, greater than one, less than one, equal to one, greater than zero और लेस देन जीरो, कब कब इनके मान हो सकते हैं, क्या पॉसिबल है, वो सब हम चर्चा करेंगे। और साथ में अंत में इस वीडियो में हम इस बात की भी चर्चा करेंगे, ये सिद्ध करके बताएंगे कि एपीसी प्लस APS बराबर वन होता है और एमपीसी प्लस MPS बराबर वन होता है। ये दोनों भी हम सिद्ध करने वाले हैं इसी टॉपिक में। तो आइए देखते हैं इस टॉपिक को।
स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक है बचत प्रवृत्तियां, औसत बचत प्रवृत्ति एवं सीमांत बचत प्रवृत्ति। इससे पहले हम उपभोग फलन, उसके घटक, उपभोग प्रवृत्तियां भी देख चुके हैं और बचत फलन और उसके घटक भी देख चुके हैं। तो आप वो वीडियो जरूर देख लें ताकि आपको ये समझ में आए। आगे बढ़ते हैं। बचत फलन एवं बचत प्रवृत्ति का अर्थ। बचत और आय के मध्य पाए जाने वाले फलनात्मक संबंध को ही क्या कहते हैं? बचत फलन। अर्थात बचत फलन दो चरों के मध्य संबंध दर्शाता है और कौन से हैं वो दो चर? आय और बचत। तो ऐसा फलन जो बचत और आय के मध्य संबंध दर्शाए उसी को हम बचत फलन कहते हैं। और ये बचत फलन कैसा, किसमें, कौन सा संबंध दर्शा रहा है? धनात्मक संबंध। किस किस में? बचत और आय में धनात्मक संबंध दर्शाता है बचत फलन। अर्थात आय बढ़ती है तो बचत भी बढ़ती है और आय घटती है तो बचत भी घटती है। जब दोनों चर एक ही दिशा में बढ़े या दोनों चर एक ही दिशा में घटे तो हम उसे धनात्मक संबंध कहते हैं। बचत प्रवृत्ति क्या दर्शाती है? बचत प्रवृत्ति आय एवं बचत के मध्य औसत संबंध एवं सीमांत संबंध को बताती है, स्पष्ट करती है। अर्थात बचत प्रवृत्ति के माध्यम से हम बचत फलन के औसत संबंध को समझेंगे और सीमांत संबंध को समझेंगे। हमारा बचत फलन क्या होता है? S बराबर minus S bar plus small S Y, जो कि हम पहले भी पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में कि बचत किसका योग होती है? स्वायत्त बचत माइनस एस बार और प्रेरित बचत प्लस स्मॉल एस वाई, इन दोनों के योग को ही हम बचत कहते हैं। आगे बढ़े। बचत प्रवृत्ति के दो प्रकार हैं, औसत बचत प्रवृत्ति और सीमांत बचत प्रवृत्ति।
देखते हैं बचत प्रवृत्ति का पहला प्रकार ए, औसत बचत प्रवृत्ति APS, average propensity to saving APS. आय का वह भाग जो बचत किया जाता है उसे ही औसत बचत प्रवृत्ति कहते हैं। अर्थात जो हमारी आय है उसका हम जितना भाग बचाते हैं, जितना हिस्सा बचाते हैं, उसे ही हम क्या कहते हैं? औसत बचत प्रवृत्ति। ये एवरेज होता है। अन्य शब्दों में बचत एवं आय का अनुपात ही औसत बचत प्रवृत्ति APS कहलाती है। कहने का मतलब अगर हम इस परिभाषा से अपना सूत्र बनाएं तो क्या बनेगा? देखिए इस परिभाषा में क्या लिखा है, बचत एवं आय का अनुपात। तो बचत को हम एस लिख देते हैं और आय को हम वाई लिख देते हैं, और अनुपात का मतलब हमने पहले भी वीडियो में चर्चा की थी कि बटा को ही हम अनुपात कहते हैं। तो ये क्या बन गया कि बचत और आय का अनुपात ही क्या होती है, APS. तो औसत बचत प्रवृत्ति को हमने सूत्र निकाल लिया है, APS बराबर एस अपॉन वाई होता है, जो APS बराबर बचत बटा आय होती है। APS का एक सूत्र और होता है, average propensity to saving, APS बराबर वन माइनस एपीसी होता है, एवरेज प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम, अर्थात औसत बचत प्रवृत्ति वन माइनस औसत उपभोग प्रवृत्ति के बराबर होती है। अब हम इस चित्र को देखते हैं। ये चित्र है हमारा, ये वाई एक्सिस है और ये हमारा एक्स एक्सिस है, ठीक है। ये हमारी जी बिंदु से बचत वक्र स्टार्ट हो रहा है, जो हमने पिछले टॉपिक में चर्चा की थी कि ओ जी हमारी क्या है, स्वायत्त बचत। बचत वक्र हमें हमेशा माइनस वाले पॉइंट से स्टार्ट होता है, तो जी हम ओ जी हमारी क्या है, माइनस बचत है ना, तो जी बिंदु से हमारा बचत वक्र स्टार्ट होकर एक सरल रेखा के रूप में ऊपर जा रहा है, तो ये हमारा बचत फलन है, ठीक है। अब इसके के बिंदु पर हमें ज्ञात कर, करना है APS. के बिंदु पर हमें क्या ज्ञात करनी है, APS. तो APS का हमारा जो सूत्र है वो क्या है, देखिए APS का हमारा मान है एस अपॉन वाई। हम यहां कर लेते हैं इसको, देखिए APS का हमारा सूत्र क्या है, एस अपॉन वाई। एस बराबर कितना है ये बताइए, इसमें चित्र में एस बराबर कितनी है, ये बचत हमने वाई एक्सिस पे ली है, तो के से वाई तक ये हमारी बचत है, तो बचत हमारी कितनी हुई, के वाई, और राष्ट्रीय आय हमारी कितनी हुई, राष्ट्रीय आय हमारी हुई जे के, जे से लेकर के तक हमारी राष्ट्रीय आय हुई, ठीक है। तो ये जे के हमारी राष्ट्रीय आय हुई, तो APS कितनी निकल के आई, के वाई अपॉन जे के, ये हमारी के बिंदु पर APS निकल के आ गई है। तो अगर चित्र में पूछा जाए कि के बिंदु पर एवरेज प्रोपेंसिटी टू सेविंग निकालिए, तो वो ये इस तरह से निकलेगी के वाई अपॉन जे के। ये हमने इधर राष्ट्रीय आय ली है और वाई एक्सिस पे हमने बचत ली है। आगे बढ़ते हैं।
औसत बचत प्रवृत्ति की अब विशेषताएं देखते हैं। Number one, APS can not be greater than one, अर्थात APS का मान कभी भी इकाई से अधिक नहीं हो सकता है। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बचत कभी भी आय से अधिक नहीं हो सकती है, इसलिए APS ग्रेटर देन वन नहीं हो सकती। बचत आय से अधिक हो सकती है क्या? मान लीजिए मेरी आय तो है y बराबर है सौ, तो क्या मैं बचत डेढ़ सौ कर सकता हूं? ऐसा पॉसिबल नहीं है। मेरी आय से कभी भी बचत ज्यादा पॉसिबल नहीं है। S can not be greater than Y, S कभी भी Y से अधिक नहीं हो सकता है, इसलिए APS भी कभी ग्रेटर देन वन नहीं होगी। Since S can not be greater than Y, then S upon Y can not be greater than one, तो APS का मान कभी भी इकाई से अधिक नहीं हो सकता। नंबर दो, APS लेस देन वन हो सकता है। कब हो सकता है? जब बचत आय से कम हो तो उस स्थिति में APS लेस देन वन हो सकती है। जब बचत आय से कम हो तो S less than Y होगा तब, जैसे मान लीजिए आय तो हमारी है सौ रुपए और हमने बचत की है पचास रुपए, तो S less than Y हुआ ना, तो APS का अगर हम सूत्र लगाएंगे तो क्या आएगा? S upon Y किया हमने तो S का मान है पचास और Y का मान है सौ, तो निष्कर्ष क्या निकलेगा? छोटी संख्या में अगर बड़ी संख्या का भाग देंगे तो मान क्या आएगा? एक से कम। तो इसलिए हमने कहा कि जब if S less than Y है then S upon Y will be less than one और APS का मान लेस देन वन होगा इस केस में। आगे बढ़ते हैं। नंबर तीन, APS not equal to one. APS not equal to one का मतलब क्या हुआ कि APS का मान इकाई के बराबर कभी भी नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता है इकाई के बराबर? क्योंकि चूंकि जीवन जीने के लिए उपभोग अनिवार्य है, अगर हम उपभोग बंद कर देंगे तो हम मर जाएंगे, इसलिए संपूर्ण आय को कभी भी बचाया नहीं जा सकता, क्योंकि अगर हम संपूर्ण आय को बचा लेंगे तो उपभोग हमारा क्या हो जाएगा? बंद, और हम मर जाएंगे। इसलिए APS कभी भी वन नहीं हो सकती। C कभी भी जीरो नहीं हो सकता है, कभी भी जीरो नहीं हो सकता है, और S कभी भी Y के बराबर नहीं हो सकती, इसलिए APS भी कभी भी इक्वल टू वन नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि APS का सूत्र क्या है? S upon Y, और इन दोनों का मान इकाई के बराबर आएगा कब? जब S और Y दोनों बराबर होंगे तब इन दोनों इसका मान इकाई के बराबर आएगा। लेकिन S और Y के बराबर होने का मतलब है कि हमने उपभोग शून्य कर दिया, और हम पहले ही बोल चुके हैं उपभोग कभी भी जीरो नहीं हो सकता, इसलिए S बराबर Y कभी भी नहीं हो सकता, तो that is not possible. इसीलिए हमने कहा कि APS का मान इकाई से कम नहीं होगा। Since S not equal to Y, और C can not be greater than, C can not be equal to zero, so S upon Y can not be equal to one. APS का मान इकाई के बराबर नहीं हो सकता है। चौथी विशेषता, APS ग्रेटर देन जीरो, जब आय का कुछ हिस्सा बचा लिया जाता है तो उस स्थिति में APS ग्रेटर देन जीरो होती है। अर्थात आय का कुछ हिस्सा बचा लिया जाए मतलब कि मेरी आय तो है मान लीजिए सौ रुपए और मैंने उसमें से बचा लिए मान लीजिए कितने बचा लिए, मैंने बचा लिए चालीस रुपए। तो अगर हम APS निकालेंगे तो कैसे निकलेगी, एस अपॉन वाई चालीस बटा सौ करेंगे तो मान क्या आएगा इसका, ऑब्वियसली प्लस में आएगा क्योंकि मैंने बचत की है, बचत प्लस में है, ये भी प्लस में है, तो आंसर भी किसमें आएगा, प्लस में। इसलिए APS धनात्मक हो सकती है कब, जब आय का कुछ हिस्सा बचा लिया जाए तो उस स्थिति में APS ग्रेटर देन जीरो होती है। जब C less than Y हो और S ग्रेटर देन जीरो हो तब S upon Y का मान धनात्मक होता है, एपीसी ग्रेटर देन जीरो हो सकती है। नंबर पांचवी विशेषता, APS जीरो हो सकती है क्या? APS बराबर जीरो हो सकता है? हाँ, जब संपूर्ण आय को उपभोग कर दिया जाए, जब जितनी भी आय आपकी है वो अगर वो आप सारी खर्च कर दें, अर्थात उस स्थिति में क्या हो जाएगा, C बराबर Y, तो उस स्थिति में बचत शून्य हो जाएगी और APS भी शून्य हो जाएगी। मान लीजिए आपकी आय है सौ रुपए और उस सौ रुपए की आय को आपने सारा का सारा क्या कर दिया, खर्च कर दिया, तो Y बराबर C हो गया ना, तो इस स्थिति में बचत क्या हुई आपकी, जीरो। तो जब बचत जीरो होगी तो APS का मान क्या निकलेगा, S upon Y करेंगे हम, तो S का मान जीरो और Y का मान सौ, तो जीरो बट्टा सौ बराबर क्या आएगा, जीरो। तो निष्कर्ष क्या निकला कि जब C बराबर Y हो और S बराबर जीरो हो तब S upon Y बराबर जीरो होगा, अर्थात APS का मान जीरो हो सकता है। नंबर छठी विशेषता, क्या APS लेस देन जीरो हो सकता है? हाँ, APS लेस देन जीरो हो सकता है। कब? चूंकि जीवन जीने के लिए उपभोग अत्यंत आवश्यक है, अगर हम उपभोग नहीं करेंगे तो हम मर जाएंगे, इसलिए उपभोग हमेशा धनात्मक ही होता है, उपभोग कभी भी शून्य नहीं हो सकता है, ध्यान रखना, धनात्मक होता है। जब उपभोग आय से अधिक हो जाता है तो उस स्थिति में पुरानी बचतों का प्रयोग करके उपभोग कार्य किया जाता है। मान लीजिए किसी वक्त ऐसा स्थिति आ जाती है कि आपकी इनकम क्या हो गई, जीरो हो गई, तो क्या आप उपभोग बंद कर देंगे, पैसे नहीं है तो? नहीं, आप क्या करेंगे, पुरानी बचत का प्रयोग करेंगे और उपभोग कार्य करेंगे। जैसे कि कोरोना काल में कई मेहनतों लोगों की आय क्या हो गई है, जीरो हो गई है, लेकिन कोरोना काल में आय के शून्य होने पर भी क्या वो उन्होंने खाना पीना बंद कर दिया? नहीं, क्योंकि अगर बंद कर देंगे तो वो मर जाएंगे। तो उन्होंने क्या किया, जो पहले पैसा बचा रखा था, बचत कर रखी थी, उसे खर्च किया है। तो ऐसी स्थिति में क्या किया, बचत उन्होंने पुरानी बचत को खर्च कर दिया, तो बचत क्या हो गई है, ऋणात्मक हो गई है। क्योंकि बचत करते हैं तो वो प्लस में होती है, बचत नहीं करते हैं तो जीरो होती है, और अगर पुरानी बचत को खर्च कर देते हैं तो बचत क्या बन जाती है, ऋणात्मक। और ऋणात्मक बचत को ही हम अबचत कहते हैं। ऋणात्मक बचत को ही क्या कहते हैं, अबचत। और इस स्थिति में APS लेस देन जीरो हो जाती है। उपभोग एवं आय कभी भी ऋणात्मक नहीं होते हैं, ध्यान देना। उपभोग और आय कभी भी ऋणात्मक नहीं होते हैं, मतलब उपभोग अगर बंद कर देंगे तो हम मर जाएंगे, इसलिए ऋणात्मक नहीं हो सकता। आय भी ऋणात्मक क्यों नहीं हो सकती, क्योंकि आय क्या होता है, उत्पादन के बराबर अर्थव्यवस्था में। तो उत्पादन या तो होता है यानी कि जीरो और प्लस दो हो सकता है उत्पादन का केस, या तो चीज बनेगी, चीज बनेगी तो हम उसे क्या कहेंगे, प्लस कहेंगे कि चीज बन गई। चीज नहीं बनेगी, नहीं बनी तो हम उसे क्या कहेंगे, जीरो, नहीं बनी। उससे पहले की कोई स्थिति नहीं होती है, इसलिए आय कभी भी ऋणात्मक नहीं होती है। तो बचत, उपभोग और एवं आय कभी भी ऋणात्मक नहीं होते हैं, लेकिन बचत ऋणात्मक हो सकती है। कब, जब मान लीजिए हमने उपभोग किया 120 का और बचत की हम, और हमारी आय कितनी है 100 रुपए की। मान लीजिए आय तो 100 रुपए है और उपभोग कितना कर दिया 120, तो ये 20 रुपए हम कहां से लाए, ये 20 रुपए लाए हम पुरानी बचतों से। तो पुरानी बचत को हमने खर्च कर दिया, कर दिया ना पुरानी बचत को खर्च, तो इस स्थिति में S क्या बन जाएगा, माइनस में, बचत क्या हो जाएगी, ऋणात्मक। When C greater than Y then S less than zero, और जब बचत ऋणात्मक हो जाएगी तो APS का मान क्या हो जाएगा, APS बराबर S upon Y। तो अगर S minus में है और I बराबर मान लीजिए 100 रुपए है, तो आंसर किस में आएगा इसका, माइनस में आएगा। माइनस में किसी भी संख्या का भाग दिया जाए तो माइनस आता है, तो इसलिए APS लेस देन जीरो हो सकती है। तो ये हमारा हो गया। आगे बढ़ते हैं हम। अब हम पढ़ते हैं बचत प्रवृत्ति का दूसरा प्रकार बी, सीमांत बचत प्रवृत्ति, marginal propensity to saving. ये क्या है marginal propensity to saving? आय में परिवर्तन, आय में परिवर्तन का वह भाग जो बचत किया जाता है, आय में परिवर्तन का वह भाग जो क्या किया जाता है, बचत किया जाता है, उसे हम सीमांत बचत प्रवृत्ति कहते हैं। ध्यान दे अंतर, औसत बचत प्रवृत्ति में हमने ये परिवर्तन शब्द नहीं लिया था। वहां क्या किया था हमने कि आय का वह भाग जो बचत किया जाता है उसे हमने औसत बचत प्रवृत्ति कहा था। जबकि सीमांत बचत प्रवृत्ति हम किसे कह रहे हैं, आय में परिवर्तन का वह भाग जो बचत किया जाता है उसे हम सीमांत बचत प्रवृत्ति कहते हैं। अन्य शब्दों में क्या हुआ, बचत में परिवर्तन एवं आय में परिवर्तन का अनुपात ही क्या कहलाता है, सीमांत बचत प्रवृत्ति कहलाता है। अर्थात अगर इसकी परिभाषा से हम इसका सूत्र बनाएं तो क्या है, बचत में परिवर्तन को कैसे लिखेंगे हम गणित में, डेल्टा एस बचत में परिवर्तन, और आय में परिवर्तन को कैसे लिखेंगे, डेल्टा वाई, और अनुपात को कैसे लिखते हैं, ये लाइन बटा वाली, तो delta S by delta Y ही हमारी MPS होती है। अर्थात बचत में परिवर्तन और आय में परिवर्तन का अनुपात ही सीमांत बचत प्रवृत्ति कहलाता है। तो MPS का मान क्या हुआ, MPS बराबर delta S upon delta Y, और MPS बराबर बचत में परिवर्तन बटा आय में परिवर्तन। ठीक है, बचत का ही एक सूत्र और होता है, ये MPS का एक और सूत्र होता है, MPS बराबर वन माइनस एमपीसी, अर्थात सीमांत बचत प्रवृत्ति वन माइनस सीमांत उपभोग प्रवृत्ति होती है। अब हमें ये निकालना है, इस चित्र में ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, हमें बोला गया है ए से बी बिंदु के बीच सीमांत बचत प्रवृत्ति ज्ञात कीजिए। क्या बोला गया है कि ये हमारा बचत वक्र है, एस वक्र है जो जे बिंदु से प्रारंभ हो रहा है, ठीक है, और बोला गया है ए बिंदु से बी बिंदु के बीच सीमांत बचत प्रवृत्ति ज्ञात कीजिए। तो आप देख सकते हैं कि हमारी बचत का जो सूत्र होता है, सीमांत बचत प्रवृत्ति का सूत्र है, वो क्या है हमारा, MPS का मान होता है delta S by delta Y. तो यहां डेल्टा एस कितना है आप देख सकते हैं, ये रहा डेल्टा एस कितना है, मान लीजिए ये पॉइंट है हमारा क्या, के पॉइंट है, सपोज कीजिए हमारा के पॉइंट है ये वाला, तो डेल्टा एस बराबर आ गया हमारे पास बी के, ठीक है, और राष्ट्रीय आय कितनी हो गई, राष्ट्रीय आय डेल्टा वाई बराबर कितनी हुई, डेल्टा वाई बराबर हो गई है हमारे पास बी जी वन, ठीक है, ये हमारे पास हो गई है। ये हमारे पास बी जी वन की बजाय हम इसको यू कर लेते हैं, इसको काट देते हैं हम, हम डेल्टा वाई इधर लिख लेते हैं और डेल्टा एस भी इधर कर लेते हैं, ये दोनों काट देते हैं हम, हम इधर कर लेते हैं। देखिए डेल्टा एस का मान कितना है, मान लीजिए ये के पॉइंट हमने माना है, तो डेल्टा एस कितना आया, बी के, बी से लेकर के तक डेल्टा एस आ गया, और डेल्टा वाई कितना हुआ, डेल्टा वाई हुआ है हमारा ए से लेकर के तक, ए से लेकर के तक। तो MPS का सूत्र में फिट करो इसको, MPS बराबर delta S upon delta Y, यानी कि MPS का मान क्या हुआ? बी के बटा ए के। यही यही हमारा MPS हुआ। कहां से? ए बिंदु और बी बिंदु के बीच में हमारा MPS कितना हुआ? बी के अपॉन ए के। तो इस तरीके से हम ये सीमांत बचत प्रवृत्ति ज्ञात करते हैं। आप देख सकते हैं जब ए बिंदु है तब राष्ट्रीय आय का स्तर ओ वाई है और बचत हमारी ओ जी है, जबकि बी बिंदु पर राष्ट्रीय आय का स्तर हमारा ओ वाई वन है। ये ओ यहां आएगा, आप इसे चेंज कर लें, ये यहां है ओ, गलती से यहां दिख रहा है आपको, ये ओ यहां नहीं है, यहां है ओ, ठीक है। तो ओ वाई जब राष्ट्रीय आय का स्तर है तो बचत है ओ जी, और जब राष्ट्रीय आय का स्तर ओ वाई वन है तब हमारी बचत कितनी है? ओ जी वन, और हम ए बिंदु से बी बिंदु पर पहुंच जाते हैं। तो इस तरीके से हमारी MPS का मूल्य delta S by delta Y बराबर बी के अपॉन ए के निकल कर आता है। अब हम आगे बढ़ते हैं, सीमांत बचत प्रवृत्ति की विशेषताएं देखते हैं हम। Number one, MPS can not be greater than one, अर्थात MPS का मान कभी भी इकाई से अधिक नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बचत में परिवर्तन कभी भी आय में परिवर्तन से अधिक नहीं होता है, इसलिए MPS ग्रेटर देन वन नहीं हो सकती। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि मेरी आय सौ रुपए बढ़े, ठीक है, और मेरी बचत में वृद्धि हो जाए 120 की? ऐसा पॉसिबल है? नहीं है, क्योंकि मेरी जितनी आय बढ़ी है उससे ज्यादा मैं बचत नहीं कर सकता हूं। तो इसलिए delta S, delta S can not be greater than delta Y, delta S कभी भी डेल्टा वाई से अधिक नहीं होगा, इसलिए delta S upon delta Y can not be greater than one, और इसीलिए MPS can not be greater than one. निष्कर्ष क्या निकला? MPS का मूल्य कभी भी इकाई से अधिक नहीं होता है। नंबर दो, MPS लेस देन वन हो सकता है। हाँ, MPS लेस देन वन हो सकता है जब बचत में परिवर्तन डेल्टा एस आय में परिवर्तन डेल्टा वाई से कम होता है तब MPS लेस देन वन होती है। कब होती है? कि मान लीजिए आय में परिवर्तन हुआ मेरे सौ रुपए का और बचत में परिवर्तन हुआ कितना? चालीस रुपए का, तो इस स्थिति में अगर हम MPS निकालेंगे तो कितना आएगा? Delta S by delta Y बराबर चालीस बटा सौ। तो मान क्या आएगा? लेस देन वन आएगा ना, क्योंकि छोटी संख्या में बड़ी संख्या का भाग देंगे तो इकाई से कम आएगा मान। तो इसलिए जब delta S less than delta Y हो तब delta S upon delta Y less than one होगा और MPS का मान लेस देन वन होगा ऐसी परिस्थिति में।
नंबर तीन, MPS बराबर वन, क्या MPS का मान इकाई हो सकता है? हाँ, MPS का मान इकाई हो सकता है। कब हो सकता है? जब बचत में परिवर्तन और आय में परिवर्तन दोनों बराबर हो जाए तब MPS वन हो सकती है। ध्यान दें, MPS कब बराबर वन हो सकती है? जब मेरी आय में वृद्धि हो मान लो सौ रुपए की और बचत में भी मैं सौ रुपए की ही वृद्धि कर दूं, यानी कि जितनी आय बढ़ी, ध्यान रखना आय मैं y बराबर s नहीं कर रहा हूं, ये तो पॉसिबल ही नहीं है कभी y और s दोनों बराबर हो जाए, क्योंकि इस स्थिति में उपभोग जीरो हो जाएगा, ये पॉसिबल नहीं है। हम बात कर रहे हैं आय में परिवर्तन और बचत में परिवर्तन की, केवल आय और बचत की बात नहीं कर रहे हैं। तो आय में अगर मेरी सौ रुपए की वृद्धि हुई और मैंने वो सारी की सारी वृद्धि को बचा लिया, डेल्टा वाई बराबर डेल्टा एस कर दिया, तो जैसे ही डेल्टा एस बराबर डेल्टा वाई होगा तो delta S upon delta Y का मान क्या हो जाएगा? इकाई। तो ऐसी स्थिति में MPS बराबर वन हो सकती है। नंबर चार point, MPS greater than zero हो सकती है। हाँ, MPS का मान जीरो से अधिक होता है, धनात्मक होता है। जब बचत में परिवर्तन डेल्टा एस और आय में परिवर्तन डेल्टा वाई एक ही दिशा में हो तब MPS ग्रेटर देन जीरो हो सकती है। ये अलग-अलग संभावनाएं हैं MPS के मान की जो मैं आपको बता रहा हूं। कब हो सकती है? जब बचत में परिवर्तन और आय में परिवर्तन एक ही दिशा में हो, अर्थात जब डेल्टा वाई मान लो सौ रुपए है और डेल्टा एस बराबर मान लो कितनी है चालीस रुपए, तो MPS का मान क्या आएगा? MPS आएगा delta S by delta Y बराबर चालीस बटा सौ, तो प्लस में आएगा मान। ठीक है, ये तो वृद्धि का केस हो गया जब हमारी आय बढ़ी है, सौ रुपए बढ़ी, बचत भी चालीस रुपए बढ़ी। और अगर आय घटी मान लीजिए सौ रुपए, सौ रुपए आय घटी तो बचत मान लीजिए घटी सौ चालीस रुपए, तो इस स्थिति में क्या होगा? MPS बराबर delta S by delta Y बराबर माइनस चालीस बटा माइनस के सौ, तब भी माइनस से माइनस चल जाएगा और मान किस में आएगा? प्लस में। तो निष्कर्ष क्या निकलता है? आय घटे और बचत घटे, आय में परिवर्तन, आय में कमी हो और बचत में भी कमी हो, तब भी delta S upon delta Y greater than zero होगा। और आय में वृद्धि हो और बचत में वृद्धि हो तब भी delta S upon delta Y greater than zero होगा। निष्कर्ष में क्या निकलता है कि MPS का मान ग्रेटर देन जीरो हो सकता है। नंबर पांचवा पॉइंट, MPS बराबर जीरो हो सकता है। हाँ, पॉसिबल है, जीरो हो सकता है। कब? जब आय में परिवर्तन के बावजूद बचत में परिवर्तन शून्य हो।
तब MPS जीरो हो सकती है। कि मान लीजिए मेरी आय में वृद्धि परिवर्तन हुआ सौ रुपए का और मैंने बचत में मेरा परिवर्तन क्या है? शून्य, अर्थात जितनी आय बढ़ी थी उतना ही मैंने क्या कर लिया? उपभोग। जब डेल्टा सी और डेल्टा वाई दोनों बराबर हो जाएगा तो डेल्टा एस क्या हो जाएगा? शून्य। और जब डेल्टा एस शून्य हो जाएगा तो MPS बराबर delta S by delta Y, तो जीरो बटा सौ बराबर मान क्या आ जाएगा? जीरो। अर्थात जब बचत में परिवर्तन शून्य हो, आय और उपभोग में परिवर्तन दोनों बराबर हो जाएं, डेल्टा सी बराबर डेल्टा वाई हो जाए या डेल्टा एस बराबर जीरो हो जाए, तब इस केस में delta S upon delta Y बराबर जीरो होगा और MPS बराबर जीरो हो जाएगा। नंबर छठा point, MPS less than zero. चूंकि आय को क्या MPS लेस देन जीरो हो सकता है? नहीं हो सकता। MPS can not be less than zero, MPS कभी भी जीरो से कम नहीं हो सकता। चूंकि आय को या तो बचाया जाएगा या नहीं बचाया जाएगा, इसलिए MPS लेस देन जीरो नहीं होगी। बचत में परिवर्तन और आय में परिवर्तन एक ही दिशा में होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि बचत और आय में धनात्मक संबंध होता है। तो बचत आय बढ़ेगी तो बचत बढ़ेगी और आय घटेगी तो बचत घटेगी। इस कारण से MPS लेस देन जीरो नहीं हो सकती है। आय में वृद्धि, आय में कमी होगी तो बचत में भी क्या होगी? कमी, और इस कारण से delta S upon delta Y का मान ग्रेटर देन जीरो होगा। और अगर आय में वृद्धि होगी तो बचत में भी क्या होगी? डेल्टा एस में वृद्धि होगी, तो delta S upon delta Y का मान ग्रेटर देन जीरो होगा। तो निष्कर्ष क्या निकलता है? निष्कर्ष ये निकलता है कि MPS का मान हमेशा जीरो से लेकर एक तक होता है, जीरो से लेकर एक तक होता है। It means zero less than equal to MPS less than equal to one होता है। MPS की यही प्रॉपर्टी है। अब एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सिद्ध कीजिए एपीसी प्लस APS बराबर वन होती है। तो इसे सिद्ध कैसे करेंगे हम? एपीसी बराबर क्या होती है? सी अपॉन वाई, हमने देखा है हमारे पुराने वीडियो में। और APS का होता है एस अपॉन वाई होता है। तो एपीसी प्लस APS बराबर क्या हुआ? एपीसी प्लस APS, एपीसी का मान रखा हमने सी अपॉन वाई, APS का मान रखा प्लस एस अपॉन वाई। तो यहाँ कॉमन आ गया वाई नीचे, ये वाई नीचे कॉमन आ गया तो ये क्या बना? सी प्लस एस आ गया, तो सी प्लस एस बटा वाई हो गया। चूंकि, चूंकि हम जानते हैं वाई बराबर क्या होता है? सी प्लस एस, हम क्या जानते हैं कि y का मान सी प्लस एस के बराबर होता है। तो यहां जो हमने c plus S देखा है इसकी जगह हम क्या लिख देंगे? ये y लिख देंगे। तो आंसर क्या आ जाएगा? Y बट्टा y। तो y बट्टा y बराबर क्या आ जाएगा आंसर? वन। तो ये हमारा सिद्ध हो गया है। क्या सिद्ध हो गया है? ये सिद्ध कर दिया हमने कि एपीसी प्लस APS बराबर वन होती है। एपीसी और APS का योग इकाई के बराबर होता है। अब दूसरा प्रश्न भी देख लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। सिद्ध कीजिए एमपीसी प्लस MPS बराबर वन होता है तो एमपीसी का मान क्या होता है? Delta C by delta Y. और इसको बटा मत बोला करो आप, इसको क्या बोलते हैं हम? Delta C by delta Y, ठीक है। और MPS को हम क्या बोलते हैं? Delta S by delta Y, ठीक। तो इस वैल्यू को हम लेते हैं किसको? एमपीसी प्लस MPS बराबर, तो एमपीसी का मान लिखा हमने delta C by delta Y और MPS का मान लिखा delta S by delta Y. चूंकि दोनों में नीचे डेल्टा वाई कॉमन था, इधर आ गया है डेल्टा वाई और ये जुड़ गया है, तो delta C plus delta S upon delta Y हमारे पास बन चुका है। अब हम जानते हैं, क्या जानते हैं, अभी अभी हमने थोड़ी देर पहले बोला था कि y बराबर c प्लस एस होता है, y बराबर c प्लस एस होता है, इसलिए डेल्टा y बराबर क्या होगा? डेल्टा c प्लस एस, यानी कि डेल्टा y हमेशा delta C plus delta S के बराबर होता है। तो इस डेल्टा सी प्लस एस कहां पे ये लिखा हुआ है ना, देखिए ये डेल्टा सी प्लस एस लिखा हुआ है, ठीक है। हम यहां आ गए हैं, डेल्टा सी प्लस एस की जगह हम क्या लिख देंगे? डेल्टा सी प्लस एस की जगह ये डेल्टा वाई ये लिख देंगे हम। तो हमने ये लिखा तो क्या बन गया? डेल्टा वाई बटा डेल्टा वाई, ये बन गया। यहां तक पहुंच गए हम यहां तक। तो निष्कर्ष क्या निकलेगा? डेल्टा वाई बटा डेल्टा वाई बराबर वन। तो इस तरह से हमने सिद्ध कर दिया है कि एमपीसी प्लस MPS का योग इकाई के बराबर होता है। उम्मीद है आपको ये टॉपिक अच्छा लगा होगा, आपको ये सिद्ध करना समझ में आया होगा कि एमपीसी प्लस MPS बराबर वन कैसे सिद्ध किया जाता है। इसके अलावा एपीसी प्लस APS बराबर वन कैसे सिद्ध किया जाता है। इसके अलावा हमने MPS की सभी विशेषताएं देख ली है, उसके केसेस देख लिए हैं, प्रॉपर्टीज देख ली हैं, और हमने साथ में APS को भी अच्छी तरह समझ लिया है कि APS की कौन-कौन सी प्रॉपर्टी होती है और किस-किस केस में उसके क्या-क्या मान होते हैं। अगर आपको टॉपिक अच्छा लगा हो, कंटेंट अच्छा लगा हो, तो मेरे चैनल को जरूर Subscribe करें। बहुत-बहुत धन्यवाद।